दोस्तों नमस्कार। बकरी पालन के लिए सबसे ज़रूरी जो बात है वो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं। अगर आपने उसका पालन कर लिया तो कभी भी बकरी पालन में फेल नहीं होगे। आप सभी को पता है कि बकरी पालन के लिए मूलभूत ज़रूरतें क्या-क्या है। मूलभूत ज़रूरतें नंबर वन है वो है कि आपको संपूर्ण बकरी पालन की जानकारी होनी चाहिए। उसमें क्या है, खाद्य प्रबंधन, ये बहुत ही बड़ा विषय है। किस समय क्या-क्या खिलाना है, कौन सी उम्र में क्या-क्या खिलाना है और किस ब्रीड को क्या-क्या खिलाना है और किस मौसम में क्या-क्या खिलाना है, ये सब चीज़ें और कितना खिलाना है, शरीर के भार के अनुसार कितना खिलाना है, ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। यानी खाद्य प्रबंधन ऑल ओवर आना चाहिए। हरा चारा, सूखा चारा, दाना मिश्रण कैसे घर पे बनाएं, मार्केट से लाएं तो उसको कैसे मैनेज करें। इसके अलावा सेकंड बात आती है उनके आवास प्रबंधन की, यानी कि शेड की। तो शेड अगर आपके पास बना हुआ है तो उसे कैसे मैनेज करें, नया बनाना है तो कैसे सेट करें, यानी शेड किस प्रकार से हमें पूरा मैनेज करना है, ये बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये नॉर्मल बातें हैं जो सभी लगभग जानते भी हैं, लेकिन अब आते हैं विरलता की तरफ। आपकी बकरी, आपकी बकरी अगर बीमार है तो उसके क्या लक्षण हैं, कौन से लक्षण किस बीमारी में आते हैं और उसका इलाज क्या है। इसके अलावा आप वैक्सीनेशन को कैसे शेड्यूल्ड करेंगे, डिवॉर्म को कैसे शेड्यूल्ड करेंगे, और सबसे बड़ी बात सेल परचेस और इसके अलावा ट्रांसपोर्टेशन वगैरह बहुत सारे ऐसे बिंदु हैं जिनके बारे में आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये सारी की सारी बातें हम हमारे ऑनलाइन सेशन में लेके आए हैं। ये कोई छोटा विषय नहीं है, बहुत बड़ा विषय है और इस बहुत बड़े विषय को आने वाली एक तारीख से हम सॉल्व करने वाले हैं। एक महीने की ट्रेनिंग में आप भाग लीजिए, उसके बाद देखिए आप अपने आप में कितना चेंजेस पाते हैं। बहुत ही बड़ा बदलाव आप में होने वाला है। लाइफ चेंजिंग इस सेशन का नाम रखा गया है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हम ट्रेनिंग लेते हैं दो दिन की, तीन दिन की, पाँच दिन की, दस दिन की, तो क्या इन पाँच दिन दस दिन में सब कुछ पूरा हो जाएगा? नहीं होगा। इसीलिए हमने ए टू जेड ट्रेनिंग का प्रोग्राम बनाया है। ए टू जेड जो कहीं आपको नहीं मिलेगा। ए टू जेड का मतलब है छोटी से लेकर के और विकराल तक जानकारी आपके जहन में होगी। अगर आप ज्वाइन कर लेते हैं तो कभी भी फेल होने का कोई चांसेस नहीं रहेगा। अदरवाइज देखो, छोटी सी जानकारी के लिए हमें किसी दूसरे के यहाँ भागना पड़े तो भाई मामला सक्सेस नहीं होगा। मैं भी चाहता हूं कि हमारे स्टूडेंट्स के पास जैसे यूट्यूबर्स भाग भाग के आते हैं, वीडियोस बनाते हैं, वैसे ही आपके साथ भी वो आए और वीडियोस बनाए, क्योंकि आप इतना शानदार ग्रो करेंगे ये ट्रेनिंग प्रोग्राम लेने के बाद।